आज एक बार फिर से आपके सामने उपस्थित हुई हूँ प्रचंड वशी करन का टोट का लेकर जिस टोटके को करने के बाद आप जिस इस्तरी को चाहते हैं या फिर जिस पुरुश को चाहते हैं उसको तुरंथ अपने वश में कर सकते हैं जी हाँ ऐसे अचूक टोटके जो आपको यहाँ वहाँ भटकने से भी नहीं प्राप्त होते हैं ऐसे अचूक टोटके आपको मैं बताती हूँ क्योंकि गुरु जी के द्वारा ये तोट के सिध किये जाते हैं ये मंत्र सिध किये जाते हैं और तब आप तक पहुँचाए जाते हैं ताकि आपको यहां वहां भटकने की अविशक्ता ना पड़े और आप अपने प्यार को बहुत आसानी से, बहुत सरल तरीके से बहुत छोटे टोटकों को करकर प्राप्त कर पाते हैं तो आज जो में टोटका आपको बताने जा रही हूँ वह टोटका बहुत ही सरल और आसान है आपको इसके लिए कहीं जाने की अवशक्ता नहीं है सबसे आसान टोटका है और इसको करने के बाद असर उतना ही जादा तेजी से होता है जितनी तेजी से आप अपने प्यार को पाना चाहते हैं तो चलिया आपको बताती हूँ ये टोटका आपको करना किस तरीके से हैं आपको इस टोटके को करने के लिए कुछ नहीं करना है सिर्फ और सिर्फ अपने बालों का इस्तमाल करना है क्योंकि अपने बालों के इस्तमाल से आप इस टोटके को करेंगे तो आप जिसे चाहते हैं वह आपको प्राप्त हो जाएगा अकसर ऐसा होता है कि लोग जिसको पाना चाहते हैं उसके बालों की अविशक्ता होती है लेकिन ये जो टोटका है इसमें ऐसा बिलकुल नहीं है इसमें आपको अविशक्ता होगी तो अपने ही बालों की तो बहुत आसान है ये टोटका आपके लिए आपको सर्फ अपने दो बाल लेने हैं अपने बाल लेने के बाद एक चीज़ का ध्यान रखिएगा ये आपको उपायर रात को करना है और बहुत ही साब धानी से करना है जब आप ये करें तो आपके आस पास कोई होना नहीं चाहिए बिल्कुल एकांत में बिल्कुल अकेले में आपको ये टोटका करना होगा अपने दो बाल लीजेगा रात को आपको ग्यारा से बारा बजे के बीच ही इस टोटके को करना होगा जो आप अपने दो बाल लेंगे उन दोनों बालों में से एक बाल लीजेगा उसको अपने दाइने हाथ में रखिएगा और मंतर का उचारण कीजेगा मंतर मैं आपको बता देती हूँ कि मंतर है क्या मंतर है ओम, हीम, क्लीम, कलीकुंड, स्वामिनी, नमा इस मंतर का आपको तीन बार जाप करना है और जो बाल सीधे हाथ में है उसको तक्ये के नीचे सीधी तरफ रख देना है इसी प्रकार दूसरा बाल उल्टे हाथ में लेना है और इसी मंतर का उचारण तीन बार करना है और इस बाल को तक्ये के नीचे उल्टी तरफ रख देना है रात बार उसको तकी के नीचे रख के आपको सो जाना है और सुभा उठने के बाद वो दोनों बाल उठाने है और जाकर आपको जिसे आप चाहते हैं उसके घर के बाहर फूप मार देनी है वो दोनों बाल उसके घर के बाहर गिरा देने है और घर के बार बाल गिराने से पहले आपको फिर इसी मंत्रगा उच्छारण करना है एक चीज़ का ध्यान रखेगा जब आप ये टोट का कर रहे हो आपको कोई देख नहीं रहा हो आपके आसपास कोई नहीं हो ऐसा करने के बाद आप अपने घर वापिस आ जाएं और पीछे मुड़ कर ना देखें यकीन मानिएगा अगले एक घंटे के अंदर वह व्यक्ति चाहे वह इस्तरी हो या पुरुष हो वह आपको कॉल करेगा और मातर 24 घंटे के अंदर आपकी और दोड़ा चला आएगा जैसे कि कोई चमतकार सा हो गया हो वह आपके प्यार में बिलकुल पागल हो जाएगा तो इस टोटके को ठीक तरीके से कीजिएगा तोटका नहीं समझाया हो तो एक बार फिर से आप गुरुषी से इस टोटके के बारे में जानकारिया प्राप्त कर सकते हैं जैमातादी